हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर हमारे चैनल picture explain पर। तो दोस्तों, हमारी आज की मूवी का नाम है Andover और ये एक science fiction drama romance movie है। इसीलिए दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आने पर comment में यस टाइप कीजिएगा। इसी के साथ दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और हमारी वीडियोस को लाइक ज़रूर कीजिएगा, जिससे आप ही की तरह के बाकी मूवी लवर्स तक भी हमारी वीडियोस पहुंच सके और हम इसी तरह कुछ हटकर मूवीज़ के एक्सप्लेनेशन आपको दे सकें। तो दोस्तों, मूवी की शुरुआत में हमें एक एडम नाम के आदमी को देखते हैं जो कि अपनी वाइफ के साथ था और एडम अपनी वाइफ से कहता है कि एक बार आग लग गई थी और तुम उसमें फंस गई थी और उसी दौरान तुम आग में जलकर मर गई थी और तुम्हारे जाने के बाद से तुम्हारी अस्थियां इस बाउल में रखी हुई हैं। ये सुनकर डॉन कहती है, ये सच नहीं हो सकता। तब एडम कहता है, ये सच है, तुम जिंदा जल गई थी। ये सुनते ही डॉन एडम से डरकर दूर जाने लगती है और वो ऊपर से नीचे गिर जाती है। आगे हमें फ्लैशबैक सीन दिखाया जाता है जब एडम अपनी गर्लफ्रेंड डॉन के पास में होता है और एडम अपनी गर्लफ्रेंड को जगाकर उसे रिंग देने वाला होता है उसे प्रपोज करने के लिए, लेकिन एडम हिम्मत नहीं जुटा पाता। तब एडम ब्रेकफास्ट रेडी करके डॉन को नींद से जगाकर ब्रेकफास्ट देता है। तभी उसकी गर्लफ्रेंड उठकर जैसे ही बाथरूम जाती है, तभी एडम मौका पाकर बाथरूम के अंदर जाकर डॉन को अपने दिल की बात कह देता है और उसे रिंग पहना देता है और डॉन भी ये जानकर बहुत खुश होती है। अब अगले सीन में डॉन अपनी ग्लास वर्कशॉप में चले जाती है क्योंकि वो एक ग्लास आर्टिस्ट थी और वो वहां जाकर अपनी फ्रेंड से मिलती है और उसे बताती है कि मुझे मेरे बॉयफ्रेंड ने किस तरीके से प्रपोज किया। लेकिन डॉन की फ्रेंड उससे कहती है कि ये तो बहुत ही बेकार तरीका है, मुझे तुम्हारा बॉयफ्रेंड ठीक नहीं लगता। और दूसरी तरफ हम एडम को देखते हैं, वो यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर था और वो बच्चों को क्लोनिंग के बारे में बता रहा था और उस क्लास में एक एमा नाम की लड़की थी जो उसे बड़े ही गौर से सुन रही थी। अब क्लास खत्म होने के बाद वो प्रोफेसर से कहती है कि मुझे आपकी research में बहुत इंटरेस्ट है और मैं आपके साथ काम करना चाहती हूँ, लेकिन एडम उसे मना कर देता है। अब हम एडम और डॉन को देखते हैं, वो दोनों शादी कर लेते हैं और अब एडम एक लाइफ इंश्योरेंस करवाता है जिससे उन्हें फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम ना हो। अब अगले सीन में हम डॉन को देखते हैं, वो वर्कशॉप में एक ग्लास ब्रास बना रही होती है और तभी उसकी फ्रेंड उसे सलाह देती है कि तुम चाहे कितनी भी कोशिश कर लो, तुम एग्जैक्ट सेम कॉपी कभी नहीं बना सकती। ये सुनकर भी डॉन अपने काम करने में लगी रहती है। आगे हम एडम को देखते हैं जो अपनी लैब में आकर एक चूहे के ऊपर एक्सपेरिमेंट करता है और वो चूहे का क्लोन बनाने की कोशिश करता है। और आगे एडम डॉन को कॉल करके कहता है, तुम घर पर आ जाओ, मैंने तुम्हारे लिए डिनर रेडी कर रखा है। और फिर एडम घर पहुंचकर डिनर रेडी करने लगता है और दूसरी तरफ डॉन अपने वर्क प्लेस पर थी, तभी हम देखते हैं कि उसके वर्क प्लेस पर अचानक से आग लग जाती है और डॉन वहाँ से बाहर जाने की कोशिश करती है, लेकिन गेट लॉक होने की वजह से वो बाहर नहीं जा पाती और वहीं जलकर उसकी मौत हो जाती है। आगे कुछ पुलिस ऑफिसर एडम के घर आकर उसे ये खबर सुनाते हैं, जिसे सुनकर एडम पूरी तरह से टूट जाता है। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि डॉन की फ्यूनरल पर सभी लोग आए हुए थे और वो एडम को संभालते हैं। आगे एडम डॉन की अस्थियों को एक बाउल में रख देता है, जो बाउल डॉन ने ही बनाया था। अब इस हादसे के बाद से एडम को अकेलापन खाए जा रहा था और उसे कुछ भी ठीक नहीं लग रहा था और इसलिए वो एक साइकास्ट्रिक के पास में जाता है और उससे सलाह लेता है। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि एडम लैब में काम कर रहा होता है और वो देखता है कि उसने जो चूहे का क्लोन बनाने के लिए मशीन में लगाया था वो अब पूरा हो चुका था। और एडम देखता है कि उसका एक्सपेरिमेंट कामयाब हो रहा है और उसने एक चूहे को पूरी तरह से कॉपी करके उसका क्लोन बना लिया है। और अब उन दोनों चूहों को देखकर एडम के दिमाग में कुछ आता है और कुछ समय सोचने के बाद एडम अपनी बीवी के घर चला जाता है और वहाँ से वो डॉन के पुराने कंघे से कुछ बालों को लैब में ले आता है और उनसे डीएनए सैंपल लेकर उस पर एक्सपेरिमेंट करता है। एडम दरअसल अपनी वाइफ का क्लोन बनाना चाहता था, लेकिन उसके सामने सबसे बड़ी समस्या ये थी कि क्लोन बनने में बहुत लंबा समय लगने वाला था, तकरीबन आठ महीने, और एडम इतना वेट नहीं करना चाहता था। और अब अगली सुबह एडम इसी समस्या को अपने स्टूडेंट्स के साथ में शेयर करता है और एमा जवाब देती है, क्यों ना हम टिश्यूज को वॉर्नर सिंड्रोम से इन्फेक्ट कर दें। तब एडम एमा के इंटेलिजेंस को देखकर उसे अपना असिस्टेंट बनने के लिए कहता है और एमा मान जाती है। अब लैब में पहुंचने पर एमा को पता चलता है कि एडम दरअसल अपनी मरी हुई वाइफ का क्लोन बनाना चाहता है। तब वो उसे समझाने की कोशिश करती है कि ये अनैतिक और गैर कानूनी है, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन एडम उसकी बात नहीं मानता। अब एमा एडम के साथ काम करने से घबरा रही थी, पर उसकी रिसर्च को देखकर एमा भी एडम की मदद करने के लिए तैयार हो जाती हैं। अब एडम एमा के आइडिया को फॉलो करके प्रोसेस वापस स्टार्ट करता है और एमा देखती है कि प्रोसेस बहुत जल्दी होने लगी थी। डॉन का शरीर बहुत ही जल्दी जल्दी बनने लगा था और कुछ ही मिनट में डॉन का क्लोन रेडी हो जाता है। और अब एडम डॉन के क्लोन को अपने साथ ले जाने लगता है। तब एमा कहती है, आपको इसे सब कुछ सिखाना पड़ेगा, ये कैसे चलेगी, कैसे बात करेगी। लेकिन एडम अपने एक्सपेरिमेंट की सक्सेस को देखकर एमा की बातों को पूरी तरीके से इग्नोर कर देता है। आगे एडम क्लोन को कार में बिठाता है तो वो देखता है कि क्लोन बूढ़ा दिखाई देने लगा था। तब एमा एडम को बताती है कि तुमने उसकी उम्र को कम करने का तो कोई तरीका नहीं ढूंढा और इसी वजह से वो जल्दी बूढ़ी हो जाएगी। इस पर एडम कहता है कि मैंने इस बारे में तो कुछ सोचा ही नहीं, और ठीक ऐसा ही होने लगता है। डॉन का वो क्लोन कार में ही बूढ़ा होने लगा था और वो वहीं बूढ़ा होकर मर जाता है। तब एमा पूछती है, अब हम इसका क्या करेंगे? आगे वो दोनों मिलकर उसकी बॉडी को बेसमेंट में बनी भट्टी में डिस्पोज कर देते हैं, जिस भट्टी का इस्तेमाल डॉन ग्लास बाउल आर्टिफैक्ट्स बनाने में करती थी। अब एडम और एमा लैब में नई समस्या का भी हल ढूंढ लेते हैं और वो थोड़े बदलाव करते हैं ताकि क्लोन जल्दी बूढ़ा ना हो, और इसे वो एक चूहे पर ट्राई करके देखते हैं। तब एमा एडम को कहती है, इसकी उम्र लगातार बढ़ेगी, इसलिए हम एडल्ट नहीं बना सकते।
तब एडम कहता है, क्या हो यदि हम क्लोन उस उम्र का बनाएं जब वो बढ़ने लगे, यानी कि थ्री मंथ तक, तब ये जल्दी बड़ी होगी और हम इसे सब कुछ सिखा कर बड़ा कर सकते हैं, यानी इसे डॉन जैसा बना सकते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि इंश्योरेंस ऑफिसर एडम की पॉलिसी देखता है और वो अपने सीनियर को बताता है कि एक कॉलेज प्रोफेसर है जिसने वन मिलियन डॉलर की पॉलिसी ली थी जिसे कुछ ही हफ्ते हुए हैं और उसकी वाइफ एक दुर्घटना में मारी गई। और तब वो ऑफिसर एडम पर नजर रखने का तय करता है क्योंकि उसे शक था कि पैसों के कारण एडम ने ही अपनी पत्नी की हत्या करवा दी थी। दूसरी तरफ एडम लैब में डॉन का थ्री मंथ का क्लोन बनाकर उस तीन महीने की बच्ची को अपने घर पर लाता है और तब इंश्योरेंस एजेंट भी अपनी गाड़ी में बैठकर एडम के ऊपर नजर रख रहा था। अब एडम क्लोन को अपने घर पर लाकर उसकी देखभाल करना शुरू कर देता है और उस क्लोन की उम्र भी जल्द ही बढ़ने लगती है। एडम उसे सब कुछ सिखाने लगता है ताकि वो पूरी तरह डॉन बन जाए। और अब वो बच्ची कुछ ही दिनों में बड़ी हो जाती है और वो इंश्योरेंस एजेंट कुछ भी समझ नहीं पाता कि उसने एक छोटी सी बच्ची को एडम को घर में लाते हुए देखा था और एक बड़ी लड़की कहाँ से आ गई। लेकिन धीरे धीरे एडम को बड़ा अजीब लगने लगता है अपनी पत्नी को एक बच्चे की तरह बड़ा करना। और जल्द ही डॉन बड़ी हो जाती है जिस उम्र में एडम ने डॉन को खोया था, लेकिन उसके दांत नुकीले थे। आगे एमा एडम से पूछती है, क्या आप उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं? इस पर एडम कहता है, मैं उससे प्यार तो करता हूँ पर वो मुझे असली डॉन की तरह बिल्कुल भी नहीं लग रही है और मैं ये सिर्फ इसलिए नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि उसके दांत बड़े हैं। ये सुनकर एमा कहती है, ये तो अच्छी बात है। तब एडम कहता है, मैं उससे पहले की तरह पसंद नहीं कर पा रहा हूँ, इसमें अच्छी बात क्या है? तब एमा कहती है, आप इस बारे में सोचिएगा। और ऐसा कहकर एमा वहाँ से चली जाती है। अब एक रात एडम डॉन के क्लोन के साथ खाना खा रहा था, तभी एडम देखता है कि वो क्लोन खाना नहीं खा रही थी और उस खाने के साथ खेल रही थी और वो कहती है, मुझे ये खाना पसंद नहीं। तब एडम उसे गुस्से से कहता है, तो अपने रूम में जाओ। तब क्लोन भी गुस्से में वहाँ से चली जाती है। अब एडम देखता है कि उस क्लोन ने एक ड्राइंग बना रखी थी जो कि उसकी और एडम की थी। ये देखकर एडम एमा को कॉल करके कहता है, ये मेरी वाइफ नहीं है बल्कि ये तो मेरे बच्चे जैसा व्यवहार कर रही है। इस पर एमा कहती है, तो आप उससे और क्या एक्सपेक्ट करोगे जब आपने उसे सब कुछ सिखाया है, उसका बच्चे की तरह ख्याल रखा है। ये सुनकर एडम को कुछ कुछ समझ आता है। अब उसी रात डॉन के माँ बाप अचानक एडम के घर पर जाने के लिए निकलने लगते हैं। तब एडम अपने घर में क्लोन डॉन को समझाकर इंजेक्शन लगाता है और उसे अपने साथ घर के ऊपर वाले फ्लोर पर ले जाता है और वहाँ एडम क्लोन डॉन को बताता है कि तुम एक बार जलकर मर चुकी हो और इस बाउल में तुम्हारी अस्थियाँ हैं। और ये मूवी की शुरुआत वाला ही सीन था। अब तभी डॉन के माता पिता एडम के घर पहुंच जाते हैं और डॉन की माँ को डॉन का क्लोन खिड़की से नजर आ जाता है, जिसे देखकर वो बहुत ज्यादा घबरा जाती है।
और अपने हस्बैंड को जल्दी वहाँ से चलने को कहती है और वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। और ठीक उसी समय एडम क्लोन को सारी सच्चाई बता देता है कि उसे लैब में बनाया गया। इन सारी बातों को जानकर डॉन की क्लोन डर जाती है और वो पीछे जा रही होती है, तभी वो नीचे गिर जाती है और उसकी मौत हो जाती है। आगे एडम वापस उस क्लोन की बॉडी को भी अपनी वाइफ के बाउल बनाने वाली भट्टी में ले जाकर डिस्पोज कर देता है। अब एडम मेंटली डिस्टर्ब हो जाता है और उसे बुरे सपने आने लगते हैं, इसलिए वो साइकाइट्रिस्ट के पास जाकर उसे सारी बातें बता देता है कि उसने सपना देखा कि उसने उसकी वाइफ का क्लोन बनाया है, पर वो उसकी वाइफ की तरह बिल्कुल नहीं थी। तब साइकाइट्रिस्ट उसे बताती है, तुम किसी भी इंसान को दोबारा नहीं बना सकते, हर इंसान का स्वभाव उसकी परवरिश पर निर्भर करता है। और तब एडम के दिमाग में ख्याल आता है कि अगर उसे अपने डॉन वापस चाहिए तो उसकी परवरिश भी उसके पेरेंट्स के पास होनी चाहिए। तब एडम डॉन के घर जाता है और उसके डैड को बताता है कि वो अपने रिसर्च के जरिए डॉन का क्लोन बना सकता है। लेकिन डॉन के डैड को ये आइडिया बिल्कुल भी पसंद नहीं आता और वो एडम को थप्पड़ मारकर उसे मना कर देता है। और इसीलिए एडम अपनी असिस्टेंट एमा को अपनी वाइफ की सारी खूबियां बताने लगता है और कहता है कि अब तुम डॉन के क्लोन की परवरिश करोगी। लेकिन एमा ऐसा करने से इनकार कर देती है। लेकिन फिर वो एडम को दुखी देखकर उसकी बात मान जाती है। वो लोग एक और क्लोन रेडी करते हैं और इस बार एमा डॉन के क्लोन की देखभाल करती है और उसे सब कुछ सिखाती है। और फिर क्लोन के मैच्योर होने पर वो एक दिन उसे एडम के पास में ले आती है ताकि अब वो एडम के साथ रहे। लेकिन डॉन के क्लोन को इस तरीके से किसी अजनबी के पास जाते हुए अच्छा नहीं लग रहा था और वो रोने लगी थी और एमा के पास जाने की जिद करने लगी थी। लेकिन एमा उसे जबरदस्ती एडम के पास छोड़कर चली जाती है। अब एडम उसे एक वैक्सीन लगाता है जिससे उसकी उम्र बढ़ने की रफ्तार कम हो सके। आगे एडम देखता है कि क्लोन का बर्ताव पूरी तरीके से बदल चुका था। उसे एडम के साथ रहना बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। आगे एडम डॉन के क्लोन को बाउल बनाना सिखाता है, तब भी वो क्लोन इंटरेस्ट नहीं दिखा रही थी। उसके बाद एडम डॉन के क्लोन को प्रपोज कर देता है जैसे उसने डॉन को किया था, लेकिन क्लोन इनकार कर देती है, जिससे एडम बहुत ज्यादा नाराज हो जाता है और वो एमा को बुलाकर कहता है, इसे ले जाओ, मैं इसके साथ नहीं रहना चाहता। तब एमा भी उसे रखने से इनकार कर देती है और कहती है, मैं अपनी जिंदगी इसके पीछे बर्बाद नहीं कर सकती। और ये सारी बातें डॉन की क्लोन छुपकर सुन रही थी और उसे बहुत बुरा लगता है और इसलिए वो अपनी नस काटकर आत्महत्या कर लेती है। ये देखकर एमा बहुत दुखी होती है और वो दोनों वापस उस क्लोन की बॉडी को बाउल वाली भट्टी में डिस्पोज कर देते हैं। लेकिन इस हादसे के बाद भी एडम नहीं रुकता और वो कहता है कि अब वो और भी अच्छे से क्लोनिंग करेगा और इसलिए अब वो डॉन के फ्रेंड के पास में जाता है और उसे सब कुछ बताता है और कहता है, ये बेबी डॉन का क्लोन है, ये चार महीने में ही डॉन की क्लोन की तरह बड़ी हो जाएगी। तब डॉन की फ्रेंड एडम की मदद करने के लिए तैयार हो जाती है। अब एडम उसे एक लिस्ट देता है ताकि वो उस डॉन की इस तरीके से ही परवरिश कर सके जिससे वो बिल्कुल डॉन की तरह बन जाए। अब डॉन की फ्रेंड उस लिस्ट में कुछ फेरबदल कर देती है जिससे वो क्लोन को पूरी तरीके से डॉन बना सके।
और इसलिए वो उसके लिए एक प्रॉम नाइट का सीन क्रिएट करती है ताकि डॉन के साथ जो जो हुआ था वो सब कुछ क्लोन के साथ भी हो सके। पर डॉन की क्लोन एक पुराने स्कूल फ्रेंड के साथ में डांस कर रही होती है और इस वजह से क्लोन को डॉन के पुराने फ्रेंड से प्यार हो जाता है और वो उसके साथ चली जाती है। डॉन की फ्रेंड एडम को ये बताती है, तब एडम डॉन के क्लोन को लेने जाता है, लेकिन क्लोन डॉन एडम के साथ आने से मना कर देती है और एडम ये सब कुछ देख नहीं पाता। आगे एडम इस बारे में एमा से बात करता है और कहता है, मैं डॉन को दूसरे के साथ देखकर सहन नहीं कर पाता हूँ। तब एमा कहती है, हमें वेट करना चाहिए। ये सब सुनकर एडम झल्ला जाता है और कुछ भी नहीं कर पाता और फिर वो वापस अपने लैब में जाकर दूसरा क्लोन बनाने की तैयारी में जुट जाता है। तभी एमा उसे समझाती है कि तुम एक क्लोन के मौजूद होते हुए दूसरा क्लोन नहीं बना सकते, क्योंकि अगर वो एक दूसरे के सामने आ गए तो तुम उनके सवालों का जवाब कैसे दोगे। आगे एडम उस आदमी के साथ डॉन के क्लोन को देखकर बर्दाश्त नहीं कर पाता और वो उस आदमी के पास जाता है जिसके पास क्लोन था और वो उसे बताता है कि क्या तुम्हें नहीं लगता कि उस लेडी की उम्र तेजी से बढ़ रही है और इस तरह वो बीमार रहने लगेगी, लेकिन मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ। और एडम डॉन के क्लोन को बताता है कि तुम्हें एक बीमारी है, इसलिए तुम समय से पहले ही बूढ़ी हो जाओगी, लेकिन मैं एक डॉक्टर हूँ, अगर तुम मेरे साथ रहो तो मैं तुम्हें ठीक कर सकता हूँ। पर डॉन की क्लोन अपने साथ बैठे आदमी की तरफ देखकर कहती है, पर मैं इसके बिना नहीं रह सकती। एडम ये देखकर समझ जाता है कि अब वो क्लोन उसके पास नहीं रहने वाला और इसलिए वो अपनी लैब से एक इंजेक्शन लेकर आता है और डॉन के क्लोन के फ्रेंड से कहता है, इस इंजेक्शन को लगाने से ये बच भी सकती है या फिर इसकी डेथ भी हो सकती है, दोनों होने के फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हैं। आगे एडम उस क्लोन को इंजेक्शन लगा देता है जिससे वहीं पर डॉन के क्लोन की डेथ हो जाती है, क्योंकि एडम ने क्लोन को मेडिसिन की जगह जहर देकर क्लोन को मार दिया था। ये बात जैसे ही एमा को पता चलती है तो वो एडम पर गुस्सा होती है और कहती है, तुमने उसे मार दिया, तुम अपना कंट्रोल खो चुके हो, तुम एक ही एक क्लोन बार बार बनाए जा रहे हो और तुम ये एक लाख बार भी कर लोगे तो भी तुम्हें तुम्हारी वाइफ जैसी क्लोन नहीं मिलेगी, वो मर चुकी है। और फिर एमा उसे समझाती है कि ये गलत है, पर एडम उसकी बात नहीं मानता, इसलिए एमा एडम के साथ काम करने का मना करके वहाँ से चली जाती है। आगे एडम डॉन का एक और क्लोन बनाकर लैब से बाहर निकलता है। तब एमा भी लैब के बाहर छुपी हुई थी और एडम के जाने के बाद वो भी लैब में जाकर एक क्लोन बनाने लगती है। दूसरी तरफ एडम उस क्लोन को लेकर एक टीचर के पास में जाता है जो एडल्ट teaching करवाती थी। एडम उस क्लोन को टीचर के पास छोड़कर चला जाता है ताकि टीचर उस क्लोन को बड़ा करके उसे एडल्ट teaching दे सकें। दूसरी तरफ एमा भी एक क्लोन तैयार करके उसे अनाथ आश्रम के बहुत करीब छोड़ाती है ताकि वो बड़ा हो और वो उसे ले जा सके। इधर एडम डॉन के क्लोन को बड़ा होने पर अपने घर लाता है, लेकिन वो क्लोन एडम को अपने साथ इंटीमेट नहीं होने देती और वो एडम को मारती है। यानी कि वो एडल्ट teaching करवाने वाले टीचर से एडल्ट teaching तो सीख गई थी, लेकिन अपने आप को दूसरों से प्रोटेक्ट कैसे करना है ये भी उसे अच्छी तरीके से आता था।
अब एडम बार बार क्लोन रेडी करवाकर अपने नए नए टीचर फ्रेंड को दे देता और सभी क्लोन के साथ कुछ ना कुछ अलग अलग प्रॉब्लम रहती थी और वो एडम के साथ अच्छा बर्ताव नहीं करती थी और इसलिए वो और भी क्लोन बनाकर डिस्पोज कर देता है। और अब एडम के पास बस एक ही डॉन का आखिरी बाल बचा था, जिसका डीएनए यूज करके वो आखिरी बार क्लोन बना सकता था। अब एडम फिर से एक क्लोन बनाता है और अपने टीचर फ्रेंड के पास बड़ा होने के लिए छोड़ देता है। लेकिन नए क्लोन का बर्ताव भी एडम के साथ ठीक नहीं था। वो बहुत ड्रिंक करती थी और एडम को बुरा भला कहती थी, इसलिए एडम उस क्लोन के ड्रिंक में भी जहर मिलाकर उसे मारकर डिस्पोज कर देता है। अब दूसरी तरफ हम एमा को देखते हैं जो अनाथ आश्रम में जाती है, जहां एडम का क्लोन मौजूद था, यानी एमा ने एडम के डीएनए का यूज करके उसका क्लोन बनाया था। और अब एमा एडम को अनाथ आश्रम से एडॉप्ट कर लेती है। अब अगले सीन में हम एडम को देखते हैं, उसे अपने घर में एक कंघा नजर आता है जिसे डॉन के क्लोन ने इस्तेमाल किया था। तब एडम उस कंघे से बाल को निकालकर नया क्लोन बनाने की कोशिश करता है, लेकिन वो इसमें नाकामयाब हो जाता है क्योंकि वो एक क्लोन से दूसरा क्लोन नहीं बना सकता था, इसलिए क्लोन बनने से पहले ही खत्म हो जाता है। दूसरी तरफ वो इंश्योरेंस एजेंट अभी भी एडम पर नजर रख रहा था और वो एजेंट डॉन के पेरेंट्स के पास जाता है और उन्हें बताता है कि एडम ने एक इंश्योरेंस करवाया था जिसके तुरंत बाद ही आपकी बेटी की मौत हो गई, क्या आपको उस पर शक है? लेकिन डॉन के पेरेंट्स कहते हैं हमें एडम पर भरोसा है, वो ऐसा कुछ नहीं कर सकता। और बातों ही बातों में डॉन की मॉम उस एजेंट को बताती है कि एक रात जब हम एडम के घर गए थे तो मुझे वहाँ पर डॉन का गोश्त नजर आया था। ये सुनकर उस इंश्योरेंस एजेंट को एडम पर शक होने लगता है। अब एडम थक चुका था, इसलिए वो डॉन के घर जाता है और उसके पेरेंट्स को सारी सच्चाई बता देता है। एडम की ये बात सुनकर डॉन की मॉम बहुत खुश होती है कि ऐसा हो सकता है, डॉन वापस लौट सकती है। तब एडम कहता है, मैं ऐसा कई बार कर चुका हूँ, पर हर बार डॉन का मुझे डिफरेंट रूप देखने को मिलता है, कभी गुस्सैल तो कभी डिप्रेस, कभी डरी हुई। तब डॉन की मॉम कहती है, इसलिए एडम तुम एक बार फिर कोशिश करो, इस बार उसे हम बड़ा करेंगे। लेकिन डॉन के डैड इस बात से राजी नहीं थे। तब डॉन की मॉम कहती है, हमें अपनी बेटी वापस मिलने वाली है और आप उसे ठुकरा देंगे। ये सुनकर डॉन के डैड भी तैयार हो जाते हैं क्लोन को अपने पास रखने के लिए, और इसीलिए अब वो डॉन के कमरे से उसके हेयर ढूंढकर एडम को दे देते हैं ताकि वो उसका क्लोन बना सके। अब एडम उस हेयर की मदद से अपनी लैब में क्लोनिंग प्रोसेस शुरू कर देता है। और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वो इंश्योरेंस ऑफिसर एडम के घर पर इन्वेस्टिगेट कर रहा होता है। वो उस बाउल की भट्टी को भी देखता है जहां एडम क्लोन की बॉडी को डिस्पोज किया करता था। दूसरी तरफ एडम क्लोन रेडी करके डॉन के क्लोन को उसके पेरेंट्स के पास दे देता है और आगे एडम अपने घर पहुंचने पर देखता है कि वहां पहले से ही इंश्योरेंस ऑफिसर मौजूद है और वो एडम से कहता है, मैं पिछले चार सालों से तुम्हारा पीछा कर रहा हूँ। तुम्हारी मदर इन लॉ ने कहा था कि उसने तुम्हारे घर पर डॉन का गोश्त देखा है, पर मुझे पता था कि ऐसा कुछ नहीं है। तुमने इंश्योरेंस के पैसे के लिए अपनी वाइफ की फेक डेथ का प्लान किया, फिर तुम अपनी असिस्टेंट एमा के प्यार में पड़ गए क्योंकि वो तुम्हारी वाइफ से जलती थी, इसलिए तुमने अपने वाइफ का मर्डर रियल में कर दिया।
तब एडम कहता है, ऐसा कुछ नहीं है। तब वो एजेंट ड्रिंक बॉटल को देखकर कहता है, मुझे लगता है तुम्हें मुझे ड्रिंक ऑफर करनी चाहिए थी। तब एडम उस ऑफिसर को वही शराब पिला देता है और उसे पता था कि उसने क्लोन को मारने के लिए ड्रिंक में जहर मिलाया था और इसलिए उस ड्रिंक को पीते ही इंश्योरेंस एजेंट भी मारा जाता है। और अब एडम उस एजेंट की बॉडी को भी भट्टी में जलाने से पहले उसका बाल निकाल लेता है ताकि वो उसका भी क्लोन बना सके। और अब एडम एजेंट की बॉडी को डिस्पोज करके एजेंट के क्लोन को ड्रिंक पिलाकर पुलिस को बुलाकर कहता है कि ये आदमी सड़क पर था और ये बहुत ही नशे की हालत में है। तब पुलिस क्लोन को पकड़ कर ले जाती है। अब अगले सीन में डॉन के पेरेंट्स डॉन के क्लोन को एडम के पास ले जाते हैं और उसे वहीं छोड़कर चले जाते हैं। और इस बार वाले क्लोन का बिहेवियर बिल्कुल एडम की पत्नी की तरह ही था। उसे पैनकेक पसंद थे और उसे ग्लास बाउल बनाना भी अच्छा लगता था। एडम उससे अपने प्यार का इजहार करता है और उसे सारी सच्चाई बता देता है कि वो डॉन की क्लोन है। डॉन मारी जा चुकी है और मैंने तुम्हें बनाया है। पर वो एडम की बातें सुनकर डर जाती है और वो एडम के प्रपोजल को मना करके डॉन के पेरेंट्स के साथ वापस रहने के लिए चली जाती है। अब इस घटना के बाद एडम बहुत ज्यादा मायूस हो जाता है और इसीलिए वो अपने लैब में वापस जाता है और वहाँ उसे एमा की याद आने लगती है और इसलिए वो उसे कॉल करता है और उसे वापस काम पर आने के लिए कहता है। लेकिन हम देखते हैं कि एमा एडम के क्लोन के साथ लाइब्रेरी में रोमांस कर रही होती है और वो एडम से मना कर देती है और इसलिए एडम उसे मनाने के लिए उसके पास लाइब्रेरी में पहुंच जाता है और वहां वो अपने क्लोन को देखकर हैरान रह जाता है और उसे मारने लगता है। तब एमा उसे रोकती है और आगे वो बताती है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, इसलिए मैंने ऐसा किया। तब एडम को अपनी गलती का एहसास होता है और उसके दिमाग में एक ख्याल आता है और वो अपने क्लोन को डॉन के क्लोन से मिला देता है और वो दोनों क्लोन एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं। और एडम उस इंश्योरेंस के पैसे डॉन के पेरेंट्स को दे देता है जो उसे मिले थे, ताकि डॉन के पेरेंट्स उन दोनों का ख्याल रख सकें। अब एडम के कहने पर उसका क्लोन डॉन को प्रपोज करता है और डॉन भी उसके साथ खुश थी। और अब एडम भी डॉन को भुलाकर एमा के साथ खुशी-खुशी रहने लगता है और मूवी यहीं एंड हो जाती है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें बताएं comment सेक्शन में, क्योंकि आपका हर एक पॉजिटिव comment हमें बेहतर से बेहतर करने के लिए इंस्पायर करता है। वीडियो अच्छा लगे तो इसे दूसरों के साथ भी शेयर करना ना भूलें, क्योंकि हम इसी तरह आते रहेंगे और कुछ अच्छी मूवीज की कहानी आपके लिए लाते रहेंगे। ओके बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।